Hello students, welcome to our class 10 plus 2 accountancy. My name is Maneet from Adarsh Senior Secondary School Khai shergarh. हम प्लस टू Accountancy का थर्ड चैप्टर कर रहे थे, उसमें था एडमिशन ऑफ ए पार्टनर। तो आज उसका एक अकाउंट आता है हमारे पास, वो होता है मेमोरेंडम रिवैल्यूएशन अकाउंट। वो होता क्या है उसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो हमने रिवैल्यूएशन अकाउंट तो पढ़ा ही है, तो ये क्या हो गया मेमोरेंडम रिवैल्यूएशन अकाउंट, रिवैल्यूएशन अकाउंट का ही आगे पार्ट है, ठीक है। लेकिन इसके अंदर क्या होता है, रिवैल्यूएशन में क्या था, एसेट और जो लाइबिलिटी है उनकी जो वैल्यू इंक्रीज डिक्रीज है उस पर दिखाना, ठीक है। लेकिन मेमोरेंडम के अंदर क्या होता है कि जो पार्टनर होते हैं वो इस बात पर सहमत हो जाते हैं कि वो चेंज किए हुए प्रॉफिट, अ, एसेट नहीं दिखाएँगे, जो पुरानी वैल्यू है एसेट और लाइबिलिटी वही दिखाएँगे, ठीक है। तो उसके लिए हम एक मेमोरेंडम रिवैल्यूएशन का बनाते हैं जिसमें ये एंट्रियां दिखाते हैं, लेकिन जो फाइनल बैलेंस शीट बनाते हैं उसके अंदर जो रियल वैल्यू है वही दिखाते हैं। तो इसको कैसे बनाते हैं, क्यों बनाते हैं, तो वो पढ़ेंगे हम, ठीक है। तो हमारे पास ये अकाउंट है, तो ये क्या दो पार्ट में बनेगा, ठीक है। तो पहले क्या बनेगा, जो भी हमारे पास जो रिवैल्यूएशन अकाउंट था वैसे बनेगा। जैसे एक साइड आ जाएगा decreasing value of asset by increasing value of assets, ठीक है, क्रेडिट साइड, और जिससे हमारा फायदा हो रहा है वो क्रेडिट साइड आ जाएगा, जिससे हमारा लॉस हो रहा है वो डेबिट साइड आ जाएगा, ठीक है। अगर ये साइड जाता है तो हमारे क्या आ जाएगा, प्रॉफिट, प्रॉफिट ट्रांसफर हो जाएगा पार्टनर कैपिटल अकाउंट में और ओल्ड पार्टनर के, ठीक है, जो पुराने पार्टनर है उनके ओल्ड रेशो में प्रॉफिट ट्रांसफर हो जाएगा, ठीक है। और लॉस होता तो उनके ओल्ड रेशो में ट्रांसफर हो जाएगा, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं, एंट्री तो कर दी, लेकिन उसको हम क्या लॉस भी दिखा दिया, लेकिन उसको दोहरी करना जिसमें सिस्टम आएगा तो उसको हम क्लियर भी करने पड़ेगा। तो क्लियर करने के लिए हम सेकंड पार्ट तैयार करेंगे, ठीक है। तो जो हमारी एंट्रियां पहले हुई है उसकी रिवर्स एंट्रियां, जैसे इंक्रीजिंग वैल्यू ऑफ एसेट्स तो to reverse increasing value of assets, इसका अपोजिट इधर आ जाएगा, ठीक है। और इससे जो लो यहाँ पर अगर प्रॉफिट है तो यहाँ पर क्या आएगा, लॉस आएगा, वो लॉस उनके कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। लेकिन इसके अंदर क्या था, इसमें जो प्रॉफिट ट्रांसफर या लॉस ट्रांसफर करेंगे वो ओल्ड पार्टनर के ओल्ड रेशो में ट्रांसफर करेंगे, ठीक है। जो ओल्ड पार्टनर थे उनके ओल्ड रेशो में ही ट्रांसफर करेंगे। और जो नया हम अकाउंट बनाएँगे सेकंड पार्ट के अंदर, उसके अंदर क्या आ जाएगा, जो न्यू पार्टनर है उनके न्यू रेशो में, जो नया पार्टनर के आने हमारा जो टोटल पार्टनर हो गए हैं उनके न्यू रेशो में जो प्रॉफिट या लॉस है वो ट्रांसफर करेंगे, ठीक है। वो तो हमारा जो प्रॉफिट और लॉस है वो अपने आप यहाँ से क्लियर हो जाएगा।
ठीक है, क्योंकि एक बार डेबिट हुआ वापस क्रेडिट हुआ और जो पुराना बैलेंस शीट है वही हम अकाउंट में दिखा देंगे। ठीक है, तो इसका फ़ायदा क्या है, जो भी हमारे एसेट और लाइबिलिटी उसकी रियल वैल्यू पर कैपिटल अकाउंट उनके एडजस्ट हो जाते हैं। ठीक है, और जो पुरानी वैल्यू है उसी पर एसेट वगैरह दिखाते रहते हैं, तो उसमें कोई चेंज नहीं आता, बैलेंस शीट हमारी बने रहते हैं। ठीक है, तो इसलिए हम क्या बनाते हैं, मेमोरेंडम रिवैल्यूएशन अकाउंट। तो ये हमारा फॉर्मेट था, तो इसको हम आज इसका फॉर्मेट किया है, कल हम इसका आगे क्वेश्चन करेंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you, have a nice day.